जो ये सब तो आपके रिमूव हो गए, बट आपको वाइटनेस रिमूव करनी है, बट अगर आपको वाइटनेस इंप्रूव करनी है तो वाइट क्लॉथ के लिए आप ब्लीचिंग करते हो। तो ब्लीचिंग में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्या चीज़ आती है आपके लिए, ऑक्सीडेटिव ब्लीचिंग और रिडक्टिव ब्लीचिंग, दो चीज़ होती है। ऑक्सीडेटिव ब्लीचिंग में आप sodium hypochlorite, N A O C L, calcium hypochlorite, hydrogen peroxide, sodium sodium peroxide, आप इन चीज़ों की बात करते हो। रिडक्टिव ब्लीचिंग भी आपके लिए थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। सोडियम हाइपोक्लोराइट ये थोड़ा ज़्यादा पूछा जाता है, इसमें सबसे पूछा जाता है परसल्फेट आयंस को भी यूज़ किया जाता था, ये पेपर में कई बार पूछा गया है। तो इसकी आपको केमिस्ट्री थोड़ी सी पता होनी चाहिए कि how these are treated. तो इसमें आपको क्या टेम्परेचर, पीएच आपको पता होना चाहिए कि कितना टेम्परेचर अराउंड आप रूम टेम्परेचर, टाइम आपको दो से तीन घंटा लग रहा होता है। अगर आप बात करोगे सोडियम हाइपोक्लोराइट, ये ऑक्सीडेटिव बहुत commonly used oxidative bleaching agent है। तो NaOCl को आप जब ट्रीट करते हो वाटर के साथ में, तब क्या निकल के आता है, NaOH plus HOCl। HOCl ये अनस्टेबल होता है अपने टेम्परेचर पे, तो ये HOCl जब आप रिएक्ट करते हो HCl plus ये नेसेंट ऑक्सीजन बन के आता है। अब यही जो नेसेंट ऑक्सीजन है यही आपकी रिएक्ट करती है कलरिंग मैटर के साथ में और वही कलरलेस बना देता है, जिससे कि आपका फैब्रिक बहुत ज़्यादा वाइट दिखने लगता है। I hope ये चीज़ आपको समझ में आ रही होगी कि क्या चीज़ें हैं और किस तरह से इसमें किया जाता है और how these things are treated. तो अगर आप बात करोगे यूनिवर्सल ब्लीचिंग एजेंट को, तो आप इसमें हाइड्रोजन परऑक्साइड को यूनिवर्सल ब्लीचिंग एजेंट बोल रहे होते हो। किस तरह से इसमें ट्रीटमेंट होता है, क्या चीज़ें होती हैं। रिडक्टिव में आप क्या sodium sulphur dioxide, sulphur sodium sulphite को यूज़ करते हो, सोडियम हाइड्रोसल्फाइट को यूज़ करते हो as a reducing bleaching agent. Wool में कौन-कौन से प्रोसेस होते हैं, तो वूल में मैंने बताया आपको, वूल में सबसे ज़्यादा प्रिपरेशन करोगे तो आपके केराटिन प्रेजेंट होता है। इसमें आप कैसे प्रिपेयर करते हो, सबसे पहले आप फेल्टिंग करते हो। फेल्टिंग का फिनोमिना है, फेल्टिंग में आप अ, करते हो डिफरेंशियल फ्रैक्शनल इफेक्ट के साथ में, उसमें स्केली स्ट्रक्चर्स होते हैं और उसकी उस हिसाब से आप उसका ट्रीटमेंट करते हो स्केली स्ट्रक्चर्स, ताकि आपके इसमें प्रोसेसेस हो जाए। ये इस ये जो है बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। आपने देखा हाईएस्ट हीट ऑफ वेटिंग है, इसलिए वूलन में इसको यूज़ कर रहे होते हैं। अच्छा, दूसरा चीज़ क्या है कि इसमें जो ग्रुप्स कौन से प्रेजेंट होते हैं वूल में, एमाइड ग्रुप्स प्रेजेंट होते हैं, R N H two group present होता है, R N H two group present होता है इसमें, अगर आप वूल की बात करोगे। इसी तरह पूछा जा रहा है कि कि और इसमें जो लिंकेजेस कौन से प्रेजेंट होते हैं, सल्फर सल्फर के बीच में disulphide, disulphide bond, cysteine linkage की बात करते हैं, सिस्टाइन।
Cysteine linkage is also present. तो ये चीज़ बात करते हैं। सिल्क में बात करते हैं तो सिल्क में सेरेसिन होता है। सिल्क की इंडस्ट्री की बात करते हैं, सिल्क का अगर आप बात करोगे तो सिल्क को क्वीन ऑफ फाइबर्स भी बोलते हैं। क्वीन ऑफ फाइबर्स में बोलते हैं क्या है कि सिल्क में सेरीकल्चर का फिनोमिना कर रहे होते हैं हम, तो सिल्क को प्रिपेयर करने के लिए आप इसको पूरा सेरीकल्चर के फिनोमिना से आप करते हो। इसको कोकून्स में बॉयल करते हैं उसको, इसीलिए this is known as one of the cruellest industry. आप उसको बॉइलिंग वाटर में जिंदा कोकून को आप जो है मार देते हो, उसके बाद उसको ये एक ओनली फाइबर है जो फिलामेंट फॉर्म में आपको मिल रहा होता है, और बाकी जो है ये सब फिलामेंट में नहीं होते हैं। This is highly expensive fibre जिसकी हम बात करते हैं। और अ, इसमें भी आप उसमें वूल में भी स्काउरिंग का फिनोमिना करते हो। वे स्काउरिंग आप एन की जगह आप दूसरे से कर लोगे, सोडियम कार्बोनेट को आप यूज़ कर सकते हो, माइल्ड एजेंट्स को। और इसी तरह आप सिल्क में भी बात करोगे तो सिल्क में भी आप यही चीज़ें यूज़ करोगे। वूल में वेयर एज वूल और सिल्क में कितने हैं, आप इसमें ट्वेंटी अमीनो एसिड्स की बात करोगे, एटीन से ट्वेंटी अमीनो एसिड्स जो वूल में प्रेजेंट होते हैं, इसमें सिक्सटीन प्रेजेंट होते हैं अमीनो एसिड्स की, दोनों में अमीनो एसिड्स प्रेजेंट हैं, ठीक है ना। तो ये चीज़ें थोड़ा सा आपके लिए इंपॉर्टेंट है समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से। दूसरा आप बात करोगे तो वूल में कौन-कौन से प्रोसेसेस होते हैं जो कि आपको करना पड़ेगा। फेल्टिंग, फेल्टिंग सबसे ज़्यादा एक इंपॉर्टेंट फिनोमिना है जो कि आपको करना पड़ेगा। फिर कार्बोनाइजिंग एक ट्रीटमेंट आप करते हो वूल में, वूल में कार्बोनाइजिंग करते हैं क्योंकि वेजिटेबल इंप्योरिटीज जितनी भी प्रेजेंट होती हैं उसमें आप रिमूव करते हो, इसमें कार्बोनाइजिंग से वेजिटेबल इंप्योरिटीज रिमूव की, की जाती हैं इसमें। तो ये चीज़ें हैं। क्रैबिंग, पॉटिंग, डीकेटाइजिंग, ये भी आपका वूल का फिनोमिना हो गया है। This is what I am telling. Crabbing में आप हॉट वाटर से आप उसको पास कर रहे होते हो, then it is passed through this. Milling में आप मिलिंग मशीन से उसको पास करके ले करके जाते हो। तो ये चीज़ें हैं थोड़ा सा जो कि आप इसको समझोगे। अगर आप सिल्क में बात करोगे तो सिल्क तो हाईली लस्चरस, कौन-कौन से सिल्क के टाइप होते हैं, मलबरी सिल्क, तसर सिल्क, एरी सिल्क और म्यूगा सिल्क, ये चीज़ है। और इसमें भी, इसमें सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट फिनोमिना होता है इसमें डीगमिंग करते हैं हम। Degumming is done in silk. Degumming क्यों करते हैं? अल्कलाइन मेथड से आप डीगमिंग बेसिकली कर रहे होते हो। पीएच आप नाइन से नाइन पॉइंट फाइव के बीच में रखते हो, सोडियम कार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट को आप रखते हो, पीएच अराउंड नौ दस के आसपास का पीएच बॉइलिंग टेम्परेचर पे रखते हो। तो इससे क्या होता क्या है बेसिकली जो फाइब्रोइन है, फाइब-, फाइब्रोइन अटैक हो जाता है अल्कली से। इसमें क्या है मेन सेरेसिन, फाइब्रोइन, यही तो दो कंपोनेंट्स हैं जो आपके सिल्क के स्ट्रक्चर में प्रेजेंट होते हैं, that we have already done, discussed in this textile fibres lectures. तो इसीलिए इसमें करते हैं इसका, जब आप इतना ट्रीट करते हो डिगमिंग में तो इसका बहुत वेट भी रिड्यूस हो जाता है, इसीलिए वेइंग ऑफ सिल्क भी करते हैं, वेइंग ऑफ सिल्क भी, वेइंग ऑफ सिल्क भी एक चीज़ है जो आप इसमें देख रहे होते हो। स्क्रूपिंग, स्क्रूपिंग ये आपने पढ़ा, ये टर्म्स आते हैं पेपर में, तो ये चीज़ें आपको थोड़ा सा पता होनी चाहिए कि व्हाट इज स्क्रूपिंग। स्क्रूपिंग क्या होता है, आप इसमें स्क्रूपिंग में टू से थ्री परसेंट एसिटिक एसिड के साथ में रिएक्ट करा रहे होते हो, टू से three percent acetic acid. When after degumming the silk fabric, it is often treated with 2 से 2 to 3% acetic acid and then dried, uh, without washing. तो स्क्रूपी इफेक्ट आ जाता है इसमें टू द वेट fabric, तो इसी, इसीलिए स्क्रूपिंग कहते हैं। इसी में आप, अ, ब्लीचिंग, अ, भी कर रहे होते हो और डिगमिंग ब्लीचिंग एक साथ भी कर सकते हैं। इसी में अगर आपने ओबीए की बात करी थी, ओबीए जो ओबीए ट्रीटमेंट्स क्या है, आपने ये सबसे इंपॉर्टेंट है, यूवी में एब्जॉर्ब करा के आप विजिबल में एमिट कराओगे, विजिबल में एमिट कराओगे। ये ब्लूइंग एजेंट्स, इसीलिए ब्लूइंग एजेंट्स कभी-कभी कुछ बोल रहे होते हैं हम लोग, जो आपने देखा है ओबीए इट इज़ अ, जो हम लोग, अ, घरों में यूज़ करते हैं for, for bluing our clothes, तो ये लाइट एमिशन का ही पार्ट होता है। This is we absorb in UV around, uh, three forty nanometers के अराउंड में आप एब्जॉर्ब करा करके उसको साढ़े चार सौ नैनोमीटर के आसपास उसको एमिट करा दोगे जब लाइट को। तो ब्लूइंग एजेंट्स आर यूज, तो उनकी केमिस्ट्री इस तरीके से होती है कि वो उस वेवलेंथ पे, अ, एब्जॉर्ब करके इस विजिबल पे एमिट करा देते हैं, तो उससे आपका, अ, मतलब ब्राइटनिंग आपकी बढ़ जाती है। तो this is the basic, uh, use of OBA. बहुत सारे ओबीए एजेंट्स को हम यूज़ करते हैं जो आपने, अ, यूज़ किया है bluing agents, uh, in our day to day life. तो ये थोड़ा सा आपको एस्पेक्ट्स पता होने चाहिए किस तरह से करते हैं। तो, अ, this was the just the basic of, uh, textile processing part 1। I hope आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। अगर, अ, वीडियो यहाँ तक देखा है तो लाइक किए बिना मत जाना, चैनल पर नए हो तो इसको सब्सक्राइब कर लेना। और, अ, अ, ये इस लेक्चर्स में, इस सीरीज़ में, इस, अ, कोर्सेज में will read all these things, और इस तरह से हम लोग आगे न्यूमेरिकल एस्पेक्ट्स को भी देखेंगे। तो keep studying, keep learning. If you have any doubts you can ask, and else thank you so much.